तो दोस्तों मेरे पास यहाँ पर samsung का एक फ़ोन है दोस्तों, जिसमें कि camera failed वाली प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। जब भी दोस्तों हम कैमरे को ओपन करने जा रहे हैं, यहाँ पर warning camera failed लिखा हुआ आ रहा है दोस्तों। और अगर हम ओके पर प्रेस करते हैं दोस्तों फिर बैक हो जाता है कैमरा, और दोबारा ओपन कर रहे हैं तो फिर यही camera failed वाली प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। अगर आपके पास कोई भी samsung का फ़ोन हो दोस्तों, उसमें दोस्तों अगर आपको भी camera failed वाली ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, इस वीडियो में दोस्तों आपको ऐसा सॉल्यूशन बताने वाला हूं जिसकी मदद से दोस्तों आप अपने कैमरे को यूज़ कर पाओगे। वीडियो को लास्ट में आपको बिल्कुल प्रूफ के साथ दोस्तों बताऊंगा मैं किस तरह से प्रॉब्लम सॉल्व हुई। सबसे पहले आप कमेंट में ये बता दीजिए आपको ये प्रॉब्लम कब से आ रही है और कौन सा samsung का मॉडल आप यूज़ कर रहे हो। तो सबसे पहला काम हमको ये करना है दोस्तों, आपका जिस भी फ़ोन में ये प्रॉब्लम आ रही है उस फ़ोन की सेटिंग्स को आपको ओपन करना है दोस्तों। और अब जो आपको तरीका बताऊं दोस्तों उसको आपको ध्यान से देखना है दोस्तों। और उसके लिए दोस्तों आपको वीडियो को लाइक कर कर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना है दोस्तों, ताकि और भी ऐसी हेल्पफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको टाइम पर मिलती रहें। दोस्तों सबसे नीचे आपको स्क्रॉल करते हुए आना है, सेटिंग्स में आने के बाद ऐप्स का आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको सिलेक्ट करना है। जैसे ही इस ऑप्शन को आप सिलेक्ट करोगे दोस्तों आपके सामने यहाँ पर इंस्टॉल्ड ऐप्स की लिस्ट ओपन होकर आ जाएगी। इस लिस्ट में दोस्तों आपको अपने कैमरा के ऐप को दोस्तों ढूंढना है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो ये आ चुका है कैमरा ऐप। इस पर अब दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे अब आपके सामने कुछ ऑप्शंस ओपन होकर आ जाएंगे। इन ऑप्शंस में आपको दोस्तों एक ऑप्शन ढूंढना है दोस्तों स्टोरेज का। तो स्टोरेज वाला ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे की तरफ देखने को मिलेगा, ये रहा दोस्तों। इस स्टोरेज वाले बटन को आपको सिलेक्ट करना है। इसको सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों हमको क्लियर कैश करना है। क्लियर कैश का बटन आपको नीचे की तरफ देखने को मिलेगा। तो क्लियर कैश करने के बाद बैक आना है आपको। इसके बाद ऊपर की तरफ आपको कैमरा सेटिंग्स का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। कैमरा सेटिंग्स की ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो जो ऑप्शन मेरे अनेबल है यानी कि ऑन है दोस्तों, इनको बिल्कुल चेक करना है। अगर आपके पास भी ये अनेबल हैं तो सही है दोस्तों, अगर ये ऑफ हो रहे हैं कुछ ऑप्शन तो आपको ऑन करना है। जो जो मेरे पास ऑन है उनको आपको ऑन रहने देना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर रीसेट सेटिंग्स का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है। रीसेट सेटिंग्स का ये जो ऑप्शन है दोस्तों इसको आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। चलो दोस्तों यहाँ पर इस रीसेट सेटिंग वाले ऑप्शन पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर रीसेट का बटन आया है। यहाँ से आप दोस्तों रीसेट पर जैसे ही क्लिक करोगे आपके जो कैमरा सेटिंग्स है वो रीसेट हो जाएंगी, यानी कि आपका कैमरे में जो जो आपने सेटिंग्स की होंगी वो रीसेट हो जाएंगी, यानी कि बिल्कुल न्यू हो जाएगा आपका कैमरा। इसके बाद दोस्तों अब आपके सामने लाइव प्रूफ के साथ दोस्तों मैं कैमरा को ओपन करके आपको बता देता हूँ। ये सेटिंग्स को करने के बाद देख सकते हो दोस्तों किस तरह से अब जो कैमरा है दोस्तों ये वर्क कर रहा है। यहाँ पर मैं फ़ोटोज़ भी क्लिक कर पा रहा हूँ। दोस्तों आपको यहाँ पर एक चीज़ और कर लेनी है, अगर आपका डायरेक्ट एकदम कैमरा ओपन ना हो पाए मेरी तरह तो आपको अपने मोबाइल को एक बार पावर ऑफ कर कर पावर ऑन कर लेना है, यानी कि बंद कर कर चालू कर लेना है दोस्तों। फिर इसके बाद दोस्तों कुछ इसी तरह से लाइव प्रूफ के साथ आपका भी ये जो कैमरा है, जो प्रॉब्लम आ रही थी camera failed वाली, वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। तो I hope जो ट्यूटोरियल मैंने बताया दोस्तों वो आपको समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ ऐसी अगली वीडियो में।